अबी भी मैं राहूल के घर पे हूँ उसके टेरेस पे हूँ चट पे आया हूँ अभी हम लोग गए थे नास्ता करने के लिए बीकाराम चानबल वहाँ पे हम लोग उने खाया सेंडविच और अभी वापस आये हैं राहूल के घर पे आज गांधी जैनती है सभी को गांधी जैनती की बहुत-बहुत सुपकामना है चुट्टी का दिन है लेकिन मेरे लिए चुट्टी नहीं है आज शाम को पांच बजे मेरी मीटिंग है मुझे मीटिंग में जाना है तो अभी थोड़ी देर में निकलेंगे गाइस गैरेज में मिलता हूँ आप लोग सबीन और फिर अभी हम लोगuju घ्किने सवर तो करीज हमारे साथ अंजली जा रही है अंजली गोटू अंपी चर्ण अंपनी वर्ना動画 में में के सब दखныхन को फिरन फिर की का निकाल के लिए तो गाइस गैरेज adapt part चलिए हों में हम लोग अपनी वर्णा और वर्णा लेकर शलेंगे जरूर बैठ सकते हैं तो गाईज गाड़ी निकालते हैं फिर मिलते हैं तो गाईज ये हमारे गैरेज का गेट है सामने अभी गेट खूलेंगे और गाड़ी निकालेंगे पीछे अंजली बैठ गई है सामने गोटू गया है कोसिस कर रहा है गेट खूलने की पर लगता नहीं है मुझे क्यों खोल पाएगा मुझे ही जाना पड़ेगा गाइज गर के नीचे आ गए ताहूल बैठ चुका है जी जानी दी बैठ चुके है अंजली बैठ चुकी है यहां गोटू बैठ चुका है अब हम लोग निकलते हैं दखिनेस्वर की तरह लेकिन मंदीर बंद है तो हम लोग इसलिए अंदर नहीं जाएंगे हम लोग यही से गाड़ी गुमा ले रहे हैं तो गाईज अभी रहूल के घर के नीचे आ गया है गाड़ी यहां पार्क कर दिया है अब जाएंगे उपर घर पर जाके खाना वाना खाके फिर निकलेंगे मीटिंग के लिए तो गाईज रहूल के घर पे आ गए और यहां देखो बगल में मेरे कौन बैठा है कौसल भाई कौसल भाई आए हैं इनको एक फोन लेना था तो फोन लेके कौसल भाई अभी जाएंगे घर और हम लोग खाना खाके निकलेंगे मीटिंग के लिए तो गाईज हमारा खाना आ चुका है खाने में रोटी है आलू की सबजी है चटनी है यहां एक सबजी और है छाच है तो खाना खाके फिल निकलेंगे गाईज तो गाईज अभी निकल गया हूं मैं मीटिंग के लिए अकेला ही जा रहा हूं राहूल नहीं है वहां पर मीटिंग होगी फिर मीटिंग करके वापस आते हैं गाईज तो गाईज अभी अन्दा वे हूं मैं बस जा रहा हूं मीटिंग के लिए चार बज के तेरा मिनिट हो चुके हैं साड़े चार बजे तक मुझे पहुंचना है और मैं बेल गडिये एक्सप्रेस वे में गाड़ी चला रहा हूं अभी मौसम आप देख रहे हैं बारिस हो रह ही है यहां निकल रहा है ट्राफिक हम दीरे जीरे जीरे दीरे आगे बढ़ रहे हैं लोग फिर भी कैलकेटा का ट्राफिक तो कम है आप मॉंबई जाओ दिनली जाओ वहां बहुत ज्यादा ट्राफिक मिलेगा आपको कैलकेटा में फिर भी ट्राफिक कम है बस आल्मोस्ट पहुंचने ही वाले हैं आगे वाले सिगनल से लेफ्ट लेंगे हमारा लोकेशन आ जाएगा गाईज वहीं पे एक क्लाइंट वेट कर रहे हैं उनी से जाके मिलना है गाईज मैं तो पहुंच चुका हूं बस अभी क्ल चुका है बस वह हुस्पीटल के आसपास में कहीं पर मीटिंग है यह देखिए एक रेस्टोरेंट है गाईज केशरीया जंगसं यहीं पर अभी क्लाइंट आ रहे हैं तो वेट करते हैं तो गाईज मीटिंग हो चुकी है अभी वापस आगया हूं गाड़ी में अब जारहा तो फ़ान थोड़ा घर की तरफ मिलते हैं गाईज तो गाईज राथ के साड़े तीन बज़ रहे हैं हम लोग बैटों में दुषाल के घर में और यहां प्रफुल को देखो प्रफुल क्या वाट है ना ना प्रफुल अपना पब्जी खेल गाई है लाहूल और प्रफुल दोनो मिलके पप्जी चनल जा रहाई, आट के साड़े तीन बजे, अब आटने को नाटेक्स कान टोन कि समय कि यह नहीं जानी का था उस समय कराद बेर है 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 हम लोग रात को तीन बजी आज पब्जी खेल रहा है जो की हमीशा नहीं होता है काटर के घर में आ गए हैं हम लोग आप हो देखो भाई मैं लेट रखा है यहां पर अच्छा लोग कुणी घर नहीं जी यह प्रफुल खेलगा अब जी है बाई सुबह क्या करना है बाई यह तो बता दे जंता को बाई बीजी हो रहे हैं बीजी हो रहे हैं पदी में इतने लगे पड़े हैं देखो इनको मैं तो भाई अब सूँगा सुबह उठोंगा मैं मुझे तो नीन आ रहे हैं भाई कहां सब्सक्राइब कहां चले रहे हैं तो आओ रिडार में आओ क्या खेला भाई नुसा नुसा खेला भाई अब मैं सोने जाओंगा आज के लिए इतना ही काफी है सुबह उठेंगे सुबह फिर बात करेंगे आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आपके लिए आज मोला शलो सी यू गाइस